कि आप दोस्तों आज में आपको इतारे लों सैमसंग एथाटी एस पे नए अपडेट आ चुका है जो कि बहुत टाइम से लोग इंटार कर रहे थे इसमें अपडेट कब आएगा वह आज यह अपडेट आ चुका है दोस्तों इस अब्डेट में क्या मिलने वाला है कैसे अपडेट मिलेगा कितने अब्डेट है कौश से क्योटी का अबडेट आया है सब आगे-आगे पता चलेगा दोस्तों दो वीडियो को समच वाइन दोसों चलते हैं अगे मेरे नाम सभागत है मेरे चैनल ऐसे टेक में तो इसके लिए है वो करना क्या होग आपको जाना अपने कंड क्लिक करेंगे तो आपको दिख जाएगा नए अपडेट में और नीचे की तरफ देखेंगे तो यहां पर उन्होंने क्लियरली मैंशन कर दिया है कि यहां पर जो सिक्योर्टी लेवल है सिक्योर्टी पैश लेवल महां पर एक नंबर 221 का कर दिया गया है और जो यह अपडेट का साइज है 565 MB.73 MB का तर अब इसको कर लेते हैं दोश्टो डैंलوड करने के दोनों कसे एक नए अपडेट आया है और क्या इसमें कुछ नएया जाना है software information पर यहाँ पर मेरे पास 1 UI 3.1 है Android 11 है और 1 June का मेरे पास security patch updated है तो अब मैं इसको कर लेता हूँ update और install अब यहाँ पर मैंने इसको download पर click कर दिया जैसी मैं download पर click करूँगा और यहाँ पर downloading होना चालू हो जाएगा आपकी यहाँ पर आपको बता देगा update ready to install यहाँ पर अपडेट रेड़ी तो ज्यादा अच्छा होगा और आपका कोई बीदि उसमें चीज़ इफेक्ट मालब कोई भी डाटा जो इंपॉर्टेंट उसका बैकप लेना चाहिए यहाँ पर आप देख सकते हैं को जो नोनों ने अब लिखके भी दिन लगे हैं कि आपका सम सेटिंग में भी चेंज आफ्टर अपडेट अपडेट शोड एफेक्ट यूर परसनल डाटा बट इस आलवेज गुड की आइडिया टू बैकप यूर डाटा उसमें यही लिखा है कि अपडेट में अगर आपका बैकप का डाटा कभी नहीं जाता बट फिर भी आप बै मेरा री स्टार्ट हो जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों पैकेज यहाँ पर प्रोसेसिंग पर हो रहा है पैकेज प्रोसेसिंग पर होने के बाद जैसी यह 100% होगा मोबाइल री स्टार्ट होगा स्टार्ट होने का समसंग का लोगो आएगा जो की हर बार आता है फिर भी यहां पर बताता हूं कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि मेरे चैनल पर नए जोड़े होंगे यहां पर सब्सक्राइब किया हो उनों ने तो उनको बताना जरूरी है कि कैसे यह अपडेट होता है उनको घबराना नहीं है और जब भी मोबाइल रिस्टार्ट हो तो कभी भी आपको यहां पर कोई भी की को प्रेस नहीं करना है जितना भी टाइम लेगा आटोमेटिक वो स्टार्ट होगा आपको किसी भी चीज को वहां पर प्रेस नहीं करना है वेट करना है मेबी 15 मिनिट्स भी सकते हैं 20 मिनिट्स भी सकते हैं लाइक आदा घंटा भी लग अब उसके बाद फिर दोबारा आपका मॉइल यहां पर रीस्टार्ट होगा यह थोड़ा वेट करना रहेगा फिर एक नई प्रॉसेस चालू होगी उसके बाद आप देख सकते हैं तो बस हो नहीं वाला है आप देख सकते हैं यहां पर फोन इस अपडेटिंग और जेतनी भी मेरे mobile में apps हैं यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 451 मेरे पास apps दिखा रहा है और अब सारी apps यहाँ पर optimize होंगी और उसके बाद finally आपका mobile यहाँ पर restart या दो सकते हैं आपका mobile update हो जाएगा तो इसको भी होने देते हैं दोस्तो तो अब आप देख सकते हैं दोस्तो finally यहाँ प करूंगा तो हाँ पर आपको दिख जाएगा software update की एक process चल रही होगी तो अब जब आप पहली और on करेंगे तो आपका mobile यहाँ पर थोड़ा से लो से चल रहा होगा installing हो रही है कोई apps यहाँ पर background में कोई update होने किया था हमेशा कुछ ना कुछ apps वहाँ पर update हो जाती है finally अब हो चुका है update अब आपको एक notification आ जाएगा जिसमें लिखा रहाएगा कि आपका mobile update हो गया है और अब यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर एक app install कर दी गई है जोश नाम से दो कि पहले मेरे mobile में नहीं थी अब उसको यहाँ पर install कर दिया गया है अब मैं आपको लिए चलता हू हो आपको software information में यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास वनिवाई 3.1 वन है और यहाँ पर अभी Google Play Store की वह भी वही है security update यहाँ पर एक नवंबर का हो चुका है आपको दिख रहा होगा एक नवंबर की security patch update आ चुका है और अगर आप में software update में जाओंगा तो यहाँ पर मेरे पास भी कोई भी software pending update नहीं दिखा रहा होगा तो कि अब latest update हो चुका है तो जोस्तो में next वीडियो में जरूर बताऊंगा इसमें क्या नया update आया आप मुझे comment करके जरूर बताए क्या आपको कुछ लगता है उमीद है कि आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो थें अब ही तक आपने मेरे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे सब्सक्राइब करना ना बोले ताकि मैं जल्डियो तक पहुच सकूँ जिसमें बहुत लिमिटेडिंग बचे है वह छोटा सा एमाउंट ही बचा है पचास साड़ी बचे है जो कि आप फटावड इस व प्यूरियोस लानेंगी कोशिश करूँ तो थेंक्यों दोस्तों